Hello everyone, hope you are all doing well. Welcome और welcome back to my channel. तो dust of snow हमारी पोएम का नाम है, जो कि class 10th English first flight book से हमने ली है। तो आज हम इसके वेरी short question answer को देखेंगे, जो कि आपसे दो मार्क्स में पूछे जा सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पर, what does the crow represent in the poem dust of snow? कि dust of snow में जो क्रो है, जो काला कौवा दिखाया गया, वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है? तो आंसर होगा the crow represents unexpected sources of change. कि यहाँ पर इस पोएम में क्रो ने किस चीज़ को रिप्रेजेंट किया कि अचानक ही कोई अनएक्सपेक्टेड सोर्स बन जाता है बदलाव के लिए, कि जहाँ से हमें उम्मीद नहीं होती कि हमारे लिए यहाँ कुछ अच्छा हो सकता है, वहीं से आपके लिए कुछ अनएक्सपेक्टेड कुछ चीज़ें ऐसी बदल जाती हैं कि जो आपके दिन को, आपके मूड को, आपकी लाइफ को अच्छा कर सकती हैं। तो यहाँ पर क्रो इसी चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि क्रो को शुभता का प्रतीक नहीं माना जाता और वही क्रो जो है पोएट के अच्छाई की तरफ बदल जाता है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, why is the hemlock tree significant in the poem? कि हेमलॉक जो ट्री है उसको पोएम के अंदर क्यों सिग्निफिकेंट किया गया? तो आंसर होगा hemlock tree is a poisonous tree. कि हेमलॉक ट्री जो है वो एक जहरीला पेड़ है। The poet use it to give the message that even bad things can be good. और पोएम ने हेमलॉक ट्री को भी यहाँ पर इसी वजह से यूज़ किया क्योंकि शायद वो इस मैसेज को देना चाहता था कि कभी-कभी कुछ अच्छी ना लगने वाली चीज़ें या जिनसे हम अच्छाई की उम्मीद नहीं कर सकते, वहाँ से भी हमारे लिए कुछ अच्छाई आ सकती है, कुछ अच्छा वहाँ से भी हमारे लिए हो सकता है। तो इसी वजह से पोएट ने यहाँ पर हेमलॉक ट्री को भी यूज़ किया। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, how did the dust of snow impact the speaker's mood? कि dust of snow जो है वो किस तरीके से स्पीकर के मूड पर इम्पैक्ट डालती है? तो आंसर होगा the bad mood of the speaker got better. कि जो पोएट था उसका जो मूड था वो बहुत ज़्यादा ख़राब था और वो अचानक से अच्छा हो गया। And the rest of the day was saved from getting wasted. और उसने अपने बाकी बचे हुए दिन को बर्बाद होने से बचा लिया, क्योंकि उसका आधा दिन तो ऑलरेडी बर्बाद हो चुका था उसके ख़राब मूड की वजह से। लेकिन जैसे ही dust of snow उसके ऊपर गिरी तो उसका मूड अच्छा हो गया और बाकी बचे दिन को उसने अपने अच्छे काम में लगाया। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, what is the significance of the change of mood mention? कि यहाँ पर जो चेंज ऑफ मूड का जो मेंशन किया गया है वो क्या सिग्निफिकेंट हमारे लिए लेकर आता है या क्या वो शो करता है? तो आंसर होगा it shows how small moments can significantly impact our emotions. के ये बताता है कि किस प्रकार एक छोटा सा जो मोमेंट होता है वो हमारे ऊपर, हमारे इमोशंस के ऊपर बहुत गहरा प्रभाव डाल सकता है। तो इसलिए हमें कभी भी छोटे-छोटे पलों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ये छोटा सा जो पल जिसको कि हम बिल्कुल ही इम्पोर्टेंट नहीं समझते वही हमारे लिए इम्पोर्टेंट चीज़ बनकर रह जाती है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है।
तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, what role does mindfulness play in experiencing moments like the dust of snow and how can we cultivate it? कि हमारे माइंड के साथ किस तरीके से जो ये एक्सपीरियंस हुआ मोमेंट्स का, जैसे कि dust of snow गिरती है तो dust of snow जैसे जो मोमेंट होते हैं वो किस तरीके से हमारे माइंड को अट्रैक्ट करते हैं and how can we cultivate it, और हमें इसको किस तरीके से विकसित करना चाहिए। तो आंसर होगा कि पेइंग अटेंशन, कि जब हम इन छोटे-छोटे क्षणों की तरफ अपने ध्यान को देते हैं, अपना ध्यान देते हैं, help us see and like these special moments, तो वो हमें हेल्प करते हैं कि इन छोटे-छोटे स्पेशल मोमेंट्स को देखने के लिए, इन्हें पसंद करने के लिए। यानी कि जब हम अपने आसपास की छोटी-छोटी चीज़ों को नज़रअंदाज नहीं करते बल्कि उनको ध्यान से देखते हैं, उनकी तरफ अपनी पॉजिटिविटी बनाकर रखते हैं, तो यही चीज़ें जो होती हैं, हमारा जो यही अटेंशन होता है वो हमें इन स्पेशल मोमेंट्स को देखने के लिए और इन्हें पसंद करने के लिए हमारी हेल्प करता है। We should try to better our today, हमें हमेशा अपने आज को बेटर बनाने की कोशिश करनी चाहिए। The future will automatically become better, इससे क्या होगा कि जो हमारा फ्यूचर है वो ऑटोमेटिकली अपने आप ही अच्छा बन जाएगा। और अक्सर हम लोग क्या करते हैं, हम अपने फ्यूचर की टेंशन में अपने आज को बर्बाद करते हैं और इसी वजह से ना हम अपने आज को जी पाते और ना ही अपने फ्यूचर को अच्छा कर पाते। तो इसी वजह से हमारा ध्यान जो है हमारे आज पर होना चाहिए। हमें अपने आसपास के छोटे-छोटे मोमेंट्स पर ध्यान देना चाहिए, इनको पसंद करना चाहिए, पॉजिटिविटी हमें अपने माइंड में रखनी चाहिए, तो हमारा आज अच्छा होगा तो हमारा फ्यूचर अपने आप अच्छा होगा। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो हमें इसी चीज़ की तरफ, अ, ध्यान देने की बात करती हैं और हमें आप इसी चीज़ को विकसित करना चाहिए कि हमें अपने आज को सुंदर बनाना चाहिए, इन छोटे-छोटे पलों की तरफ हमें ध्यान देना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, how does the poem illustrate the concept of hope, की ये जो पोयम है ये किस तरीके से जो होप का कंसेप्ट है, आशा का जो कंसेप्ट है उसको इलस्ट्रेट करती है। तो आंसर होगा by showing that even a simple incident can bring positive change in your life. तो ये जो पोयम है ये कंसेप्ट ऑफ होप को ही हमारे सामने लेकर आती है और वो ये इस तरीके से हमें शो करती है कि एक छोटा सा जो इंसिडेंट है, एक सिंपल सा जो इंसिडेंट है वो हमारे लिए एक पॉजिटिव चेंज लेकर आ सकता है हमारी लाइफ के लिए। तो इसलिए हमें इन छोटे-छोटे पलों को कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। तो ये जो पोयम है ये होप के इसी कंसेप्ट को हमारे सामने रखती है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, how does the poem shows us to see beauty in everyday things, कि ये पोयम जो है किस तरीके से हमें ये शो करती है कि हमें जो हमारी एवरीडे में जो चीज़ें हैं, थिंग्स हैं, वो हमें देखनी चाहिए। तो आंसर होगा beauty is all around us, की सुंदरता तो हमारे चारों तरफ है, We just need the attitude to see it. बस हमें इसे देखने का नज़रिया होना चाहिए। For example falling leaves from a tree, और एग्जाम्पल हो सकता है पेड़ों से गिरते हुए पत्ते। तो इसी तरीके से हमारी रोज़मर्रा की एवरीडे की लाइफ में क्या होता है कि हमारे आसपास बहुत सारी चीज़ें होती हैं और ये सुंदर सुंदर चीज़ें अक्सर ही हमारे आसपास घटती रहती हैं। बस हमारा जो एटीट्यूड है वो इसमें सुंदरता ढूंढने का होना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि इंसान बहुत खूबसूरत जगह पर चला जाता है, पहाड़ों से घिरा होता है, वादियों से घिरा होता है, लेकिन इसके बावजूद वो अपने ही परेशानियों में गुम होता है, उसका भी वो मज़ा नहीं ले पाता। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर हम पॉजिटिव अपने थिंकिंग अपने माइंड में रखते हैं तो हम अपने डेली रूटीन में की चीज़ों में एवरीडे हमारे आसपास जो सुंदरता बिखरी है उसमें भी हम सुंदरता को ढूंढ सकते हैं। तो ये जो पोएम है यही शो करती है कि जो ब्यूटी है वो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ही है और ये हमारे चारों तरफ बिखरी है। बस हमारा एटीट्यूड होना चाहिए, नज़रिया होना चाहिए उन चीज़ों को देखने का। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, तो क्वेश्चन नंबर एट्थ है, why might the poet have chosen a crow and snow for this moment. कि पोएट ने, कवि ने इस पल के लिए बर्फ़ को और कौवे को ही क्यों चुना? तो आंसर होगा to show that happiness can come from simple और इवन सैड थिंग्स। तो उसने क्रो को और बर्फ़ को इसलिए चुना क्योंकि जो क्रो है वो अशुभता का प्रतीक माना जाता है, उससे हम कुछ अच्छाई की उम्मीद नहीं करते। उसी तरीके से जो बर्फ़ होती है, स्नो होती है, वो भी बड़ी ठंडी होती है और बड़ी ही शांत होती है, और ठंडेपन होने की वजह से हम इससे भी कोई खुशी की उम्मीद नहीं कर सकते। तो इसी वजह से पोएट ने इन दोनों चीज़ों को चुना क्योंकि वो ये दिखाना चाहता था, शो करना चाहता था हमारे सामने कि जो खुशियाँ होती हैं वो सिंपल और सैड चीज़ों से भी हमें मिल सकती हैं। ऐसा नहीं है कि खुशियाँ हमें अच्छी चीज़ों से ही मिले, कई बार ये बदलाव उन चीज़ों से भी हमें देखने को मिलता है जहाँ से हमने इसकी उम्मीद नहीं की होती। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, what could saved some part of a day I had ruined imply about life's unpredictability. कि ये जो सेंटेंस है कि मैंने अपने दिन का कुछ हिस्सा बचा लिया जिसको कि मैंने बिल्कुल ख़राब किया हुआ मान लिया था कि आज का दिन मेरा किसी भी काम नहीं आ सकता, तो लेकिन उसके बावजूद मैंने अपने दिन के एक हिस्से को बचाया। तो ये हमारी लाइफ के किस अप्रत्याशित चीज़ों के बारे में बात करता है कि जो लाइफ है उसको कभी भी प्रोटेक्ट नहीं किया जा सकता, हमारी लाइफ में किस क्षण क्या हो जाए तो उसको हम नहीं बता सकते। तो ये जो लाइन है ये किस तरीके से हमारे सामने शो करती हैं इस चीज़ को, तो आंसर होगा कि this means that unexpected moments can bring back our happiness that we thought was lost. तो इस लाइन से हमें ये पता चलता है कि पता नहीं कौन सा अनएक्सपेक्टेड हमारे सामने एक ऐसा मोमेंट्स आ जाए, पल आ जाए जो कि हमारी खुशियों को दोबारा से वापस लेकर आ जाए, उन खुशियों को जिनको कि हमने ये सोचा था कि वो अब हमारे पास कभी नहीं आएंगी, वो अब पूरी तरह से हमारे से दूर चली गई हैं। क्योंकि पोएट का जो मूड ख़राब था तो उसने यही सोचा कि आज का तो सारा दिन बर्बाद हो गया, आधा दिन बर्बाद हो चुका था, लेकिन अचानक से एक रो ने उसके ऊपर dust of snow को गिराया तो उसका मूड अच्छा हो गया और उसने बाकी बचे दिन को अचानक से ही बचा लिया, उसमें अच्छे काम उसने किए, जबकि वो सुबह ये सोच रहा था कि आज का सारा दिन बर्बाद हुआ, लेकिन एक छोटे से क्षण ने उसके बाकी बचे हुए दिन को बचाया। तो बिल्कुल इसी प्रकार हमारी लाइफ है, हमारी लाइफ में भी ना जाने कौन सा ऐसा क्षण आ जाता है जो कि हमारी खुशियों को हमारे पास वापस ले आता है, उन खुशियों को जिनको कि हमने सोचा था कि हमने उन्हें बर्बाद कर दिया है या हमने उन्हें खो दिया है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In what ways does the poem Dust of Snow encourage us to interact with nature for emotional healing? के किन तरीकों से, किन रास्तों के द्वारा जो ये पोएम है dust of snow हमें इनकरेज करती है कि हमें नेचर के साथ इंटरेक्ट करना चाहिए, उसके साथ रहना चाहिए, समय बिताना चाहिए हमारी इमोशनल हीलिंग के लिए। तो आंसर होगा nature has a huge healing power, कि हमारी जो नेचर है उसके पास बहुत बड़ी हीलिंग पावर है, which not only gives us health benefits, जो कि केवल हमें हेल्थ बेनिफिट ही नहीं देती, but also brings joy to our heart and our thinking, बल्कि ये हमारे दिल को, हमारे दिमाग को भी खुशियों से भर देती है। तो इन्हीं सारी चीज़ों की वजह से dust of snow हमें प्रोत्साहित करती है कि हमें नेचर के साथ इंटरेक्ट करना चाहिए, क्योंकि इससे हमारी इमोशनल हीलिंग होगी, लेकिन उसके साथ साथ हमारे हाँ, लेकिन उसके साथ साथ हमें इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी मिलेंगे जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो स्टूडेंट, उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर अवेलेबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.